Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज के टाइम पे बहुत सारे Moto Vlogger और नॉर्मल Rider भी अपने हेलमेट में Action Camera लगाते हैं, इन्हें हेलमेट्स में यूज़ करते हैं। लेकिन अब हेलमेट में Action Camera को लगाना इलीगल हो गया है, ये बैन हो गया है। हालांकि फिलहाल पूरे देश में ये बैन नहीं हुआ, इलीगल नहीं हुआ है, लेकिन देश के किस हिस्से में इलीगल हुआ है हेलमेट में Action Camera लगाना, ये मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस वजह से इसे बैन किया गया है, इसके लिए क्या चार्जेस है, क्या पेनल्टी है, और साथ ही आपको वीडियो में यह भी जानने को मिलेगा कि हालांकि हेलमेट में Action Camera लगाना तो बैन हो गया है, तो क्या अब आप as per law, as per legal law, क्या आप, आप अपने जो Bike वगैरह है, जो Scooter है या फिर चेस्ट माउंट है, यहाँ पे Action Camera को लगा सकते कि नहीं लगा सकते, ये सब मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखें। साथ ही राइडिंग के वक्त जिन जिन Riding Gears का मैं यूज करता हूं उसका भी जो बाइंग लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप उन्हें भी चेक कर सकते हो। साथ ही इसी तरह के और भी यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर से कर ले। अब फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं क्यों बैन किया गया है। तो as per motor vehicle department जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आया, उन्होंने दो तीन बातें यहां पे कही है। सबसे पहले तो उन्होंने ये कहा कि जो Rider राइडिंग के वक्त अपने हेलमेट में Action Camera को लगाते हैं, उससे दिक्कत ये हो जाता है कि बहुत सारे सिचुएशन में Rider का जो फोकस है वो रोड पे कम होता है। बहुत बार जो राइडर्स होते हैं वो रोड से ज्यादा फोकस अपने Action Camera में करते हैं कि रिकॉर्डिंग स्टार्ट हुआ है कि नहीं हुआ है, रिकॉर्डिंग सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा, और इस वजह से कई बार रोड में कॉन्सेंट्रेट नहीं करने की वजह से जो राइडिंग है वो अनसेफ हो जाती है। वो उस Rider के लिए तो अनसेफ होते ही, साथ में ये भी कहा गया कि अगल बगल जो गाड़ियां चल रही है, जो पैदल लोग चल रहे हैं, उनके लिए भी ऐसा करने की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट्स हो जाता है, इनसे भी एक्सीडेंट होने का चांस होता है। तो सबसे पहले तो उन्होंने राइडिंग अनसेफ के बारे में कहा। उन्होंने ये भी बताया कि जब हेलमेट में Action Camera को लगाया जाता है तो उससे जो हेलमेट का जो स्ट्रेंथ है, जो मजबूती है या जो सेफ्टी प्रिकॉशंस वगैरह है, उस वो भी कॉम्प्रोमाइज हो जाता है। उन्होंने 2013 में जो फार्मूला वन के लेजेंड है माइकल शूमाकर, उनका जो एक्सीडेंट हुआ था उनका हवाला देते हुए कहा कि उस टाइम पे जो उनके हेड में इंजरी हुई थी, वहां पे कहीं ना कहीं रिपोर्ट में यह कहा गया था कि वो हेलमेट में जो Action Camera है उसके वजह से हुआ। और इस वजह से भी आज के टाइम पे आप देखोगे कि बहुत सारे रेसिंग ट्रैक में हेलमेट में Action Camera को लगाना बैन कर गया। इन्होंने ये भी कहा। साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि हेलमेट में Action Camera माउंट करने की वजह से हेलमेट का जो ओवरऑल वेट है वो बढ़ जाता है, ये ज़्यादा भारी हो जाता है और उस वजह से भी राइडिंग है वो अनसेफ हो जाती है। तो ये कुछ बातें उन्होंने कही और उसके बाद उन्होंने कहा कि भाई हेलमेट में Action Camera लगाना अब इलीगल है, अब बैन है। लेकिन सवाल ये है कि क्या पूरे देश में बैन है? बिल्कुल नहीं। फिलहाल तो पूरे देश में ये बैन नहीं, इलीगल नहीं है। फिलहाल के लिए जो केरल का Motor Vehicle Department है उन्होंने ये फैसला लिया है। तो फिलहाल केरल में अगर आप हेलमेट में Action Camera लगाते हो, पकड़े जाते हो, तो इसके लिए एक हज़ार रुपये का फाइन चालान कर सकता है और इसके अलावा आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो तीन महीने के लिए सस्पेंड कैंसिल भी हो सकता है। आप इस बात का ख्याल रखें। फिलहाल ये वाला जो नियम है वो केरल में लागू है। और जैसा कि अभी हालात चल रहे हैं, जैसा एक्सीडेंट लगातार होते जा रहे हैं राइडिंग की वजह से, बहुत से लोग बेहतर Rider होते नहीं, इस तरह से निकल जाते हैं, तो क्या पता आगे बाकी जगहों में भी इस तरह का केस देखने को मिलेगा। वैसे ये नियम जो है वो चेंजेस किया गया, वो सही है कि गलत है, आपका जो भी व्यू हो वो आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें। अब फाइनली हम लोग आते हैं कि क्या Bike वगैरह में लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते। तो इस तरह का फिलहाल कोई भी नियम नहीं है कि आप नहीं लगा सकते हो। तो अभी जैसे बहुत से लोग हैंडल बार में और बाकी जगहों पर Action Camera को माउंट करते हैं, बिल्कुल आप अपने Bike, Scooter या चेस्ट माउंट वगैरह में भी करते हो तो ये इलीगल नहीं है, ये कोई रूल ब्रेक नहीं और इसके लिए फाइन चालान नहीं कटेगा। सिर्फ केरल में फिलहाल हेलमेट में Action Camera लगाने की वजह से चालान कट सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस कैंसिल हो सकता है, ये नियम बन गया है। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.